Zrumbesh.
ये Radio Zrumbesh Urdu की आवाज़ है। आज 8 जनवरी जुमे का दिन और साल 2021 है और मैं हूं आपका मेज़बान दोस्त मुराद Baloch. Radio Zrumbesh के आज की न्यूज़ बुलेटिन में Balochistan समेत इलाकाई और आलमी ख़बरें शामिल हैं। आइए सबसे पहले Balochistan से मुतल्लिक़ ख़बरें सारेन Baloch से सुनते हैं।
सानिहा मच के ख़िलाफ़ क्वेटा में हज़ारा बरादरी का एहतजाजी धरना जुमेरात को पाँचवें रोज़ भी जारी रहा, जहां लवाहिकीन अपने प्यारों की मैयतों के हमरा धरने में शरीक हैं। शदीद सर्दी के बावजूद सानिहा मच के ख़िलाफ़ मकतूलीन के लवाहिकीन और हज़ारा बरादरी धरना जारी रखे हुए हैं। मुतासरीन वज़ीर आज़म Pakistan इमरान खान के आमद के मुंतज़िर हैं, लेकिन अभी तक वज़ीर आज़म का शेड्यूल जारी नहीं हो सका है। इससे पहले Pakistan के वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़रा कमेटी के बाद कठपुतली वज़ीर आला Balochistan जाम कमाल के साथ भी धरने के शुरका से मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। जाम कमाल मगरबी बाईपास पर धरने के शुरका के पास आए और चंद लम्हे ही शुरका के साथ गुजारा। उन्होंने मुजाहिरीन से मुखातिब होकर कहा कि अमन अमान का मामला सूबाई हुकूमत के दायरा इख्तियार में आता है और अगर वज़ीर आज़म आए भी तो वो यही कहेंगे। ताहम धरने के शुरका ने उनकी बात नहीं मानी और ये कहा कि जब तक वज़ीर आज़म नहीं आएंगे मैयतों के हमरा उनका एहतजाज जारी रहेगा। सानिहा मच के ख़िलाफ़ जुमेरात को क्वेटा में शटर डाउन हड़ताल की गई। हड़ताल की कॉल अंजुमन ताजरान Balochistan की जानिब से दी गई थी। क्वेटा की अक्सर मसरूफ़ मार्केटें हड़ताल के बायस बंद रहे, जबकि शाहराहों पर मामूल से कम ट्रैफिक देखने में आई। Baloch यकजहती कमेटी की तरफ से ज़हीर Baloch की क़यादत में सानिहा मच के ख़िलाफ़ उस्ता मोहम्मद में प्रेस क्लब के सामने मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन की शुरका से ज़हीर अहमद Baloch और आफ्ताब उमरानी ने खिताब करते हुए कहा कि सानिहा मच बहुत बड़ा सानिहा है और ये सानिहा हुक्मरानों की नाअहली का मुँह बोलता सबूत है। मुजाहिरीन ने कहा कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से हज़ारा बरादरी के साथ जुल्म और ज़्यादती की जा रही है। Baloch पश्तून आपस में भाई भाई हैं। आज Baloch कौम अपने हज़ारा भाइयों के साथ शाना बशाना खड़ी है। मुजाहरे के बाद हज़ारा शुहदा की याद में शम्अ रोशन की गई। नवाब अकबर खान बुगटी के साहिबजादे जमील अकबर खान बुगटी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक ट्वीट में कहा कि बी एस ओ के साबका चेयरपर्सन Karima Baloch के कत्ल से आलमी राय आमा की तवज्जो हटाने के लिए मच में हज़ारा बरादरी के ग्यारह बेगुनाह अफराद को कत्ल किया गया है।
Pakistan मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज़ ने क्वेटा आकर धरने में शिरकत और लवाहिकीन से ताज़ियत की। धरने के शुरका से ख़िताब करते हुए उन्होंने इमरान खान को मुखातिब करते हुए कहा कि आप चल कर आएँ, इनकी दाद रसी करें, ये लाशें रख कर आपके मुंतज़िर हैं। इमरान खान साहब, इनकी लाशें और तकालीफ से क्या आपकी अना बड़ी है? रियासत की ज़िम्मेदारी है कि अपना हक अदा करे। वज़ीर आला सिंध ने क्वेटा में धरने के शुरका से ख़िताब करते हुए कहा कि हम इस वाक़े की मजम्मत करते हैं। हुकूमत जल्द से जल्द वहशी कातिलों को गिरफ़्तार करे और मुलज़िमान को गिरफ़्तार करके इबरतनाक सज़ा दी जाए। मुराद अली शाह ने कहा कि हमारी पार्टी शोहदा के कई जनाजे उठा चुकी है, हमें पता है गम क्या होता है। मच वाक़े के ख़िलाफ़ शिया उलमा कौंसिल Pakistan ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Balochistan में ग्रैंड ऑपरेशन का मुतालबा किया और मुतालबात ना मानने की सूरत में Pakistan भर में एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया। शिया उलमा कौंसिल के अहदेदारान ने कहा कि Balochistan में हज़ारा बरादरी के पे दर पे कत्ल के बढ़ते वाक़यात के ख़िलाफ़ Balochistan में वज़ीरिस्तान जैसे ऑपरेशन किया जाए और हज़ारा बरादरी के कत्ल में मुलव्विस अनासर को कैफर किरदार तक पहुँचाया जाए। बी एल एफ के रहनुमा मुकद्दम मरी के वालिद हाजी सूबेदार खान मरी वफ़ात पा गए हैं। सूबेदार मरी उन्नीस सौ सत्तर के ज़माने से Baloch जहद से वाबस्ता थे। मुकद्दम मरी ने Radio Zrumbesh से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए अपने वालिद के कौमी खिदमात पर उन्हें खराज तहसीन पेश करते हुए याद किया। उन्होंने कहा, वालिद साहब उम्र रसीदा और ज़ईफ़ थे और अपने तिबी उम्र पूरे कर चुके थे। उन्नीस सौ बयानवे में उन पर फालिज का हमला हुआ था। अब दोबारा उन पर फालिज का हमला हुआ और ज़ईफ़ अल की वजह से जानबर न हो सके। Baloch रहनुमा के मुताबिक भुट्टो हुकूमत के दौरान सूबेदार खान सरमचारों के सफ़ अव्वल के दस्ते में शामिल थे, जिन्होंने कई महाज पर दुश्मन का सामना किया और एक से ज़ायद मरतबा गिरफ़्तार होकर तशद्दुद का शिकार हुए। उन्होंने कहा, मेरी जद्दोजहद की वजह से भी वालिद को कई बार गिरफ़्तार किया गया और उन पर मुझे सरेंडर करवाने के लिए दबाव डाला गया। Baloch National Movement के मरकज़ी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी दिल मुराद Baloch ने Balochistan में इंसानी हकूक़ की पामालियों पर मबनी दिसंबर साल 2020 का तफसीली रिपोर्ट जारी करते हुए कहा कि साल का आखिरी महीना हस्ब साबिक बरबरीत और रियासती दहशत गर्दी में गुजरा। Balochistan के तूल अर्ज़ में नंगी जारियत शिद्दत के साथ जारी रहा। दिसंबर के महीने में पाकिस्तानी फ़ौज ने पचास से ज़ायद ऑपरेशन और छापों में नौ अफराद को कत्ल, जबकि पैंसठ अफराद लापता किए। तीन Baloch महाजरीन और एक Baloch कौमी तहरीक के हमदर्द को अफ़गानिस्तान में कत्ल करके शहीद किया गया।
पांच जोहदकार पाकिस्तानी फ़ौज से दुबदू लड़ाई में शहीद हुए। इनमें से एक को डेथ स्क्वाड के कारिंदों ने कत्ल किया, जबकि नौ अफराद पाकिस्तानी अकूबत खानों से बाजियाब होकर घर पहुंच गए। फ़ौजी बरबरीत का ज़्यादा ज़ोर मकरान, आवारान और बोलान में रहा। इन इलाकों में फ़ौज ने दर्जनों घरों को लूटने के बाद नज़र आतिश किया। तर्जुमान ने कहा कि इसी महीने ही में कनाडा के शहर टोरंटो में बानो करीमा के कत्ल का अंधोनाक सानिया पेश आया, जिन्हें लापता करने के बाद कत्ल किया गया। पुलिस ने इब्तदाई रिपोर्ट में उनकी शहादत की वजह गैर मुजरमाना सरगर्मी बताई, जिसे Baloch National Movement समेत पूरी Baloch कौम ने मुस्तरद कर दिया। दिलमुराद Baloch ने कहा, दिसंबर के महीने में पाकिस्तानी फ़ौज ने केच और पंजगूर के दरमियानी इलाके किलकोर में वसी पैमाने पर जारियत की। किलकोर एक वसी इलाका है जहां मालदार लोग बड़ी तादाद में आबाद है। पाकिस्तानी फ़ौज ने कोलवा और किलकोर के अक्सर इलाकों को मुहासरे में लेकर बरबरीत का आगाज़ कर दिया और किलकोर में एक ज़ियारत पर जंगी हेलीकॉप्टरों ने बेदरीग शेलिंग करके कत्लेआम की नई मिसाल कायम करके सात ज़ायरीन को कत्ल कर दिया। उनमें छः अफराद को मुसल्लह जहदकार करार देकर उनकी लाशें आवारान मुंतकिल कर दिए, जबकि एक कमसन बच्चे की लाश वहीं फेंक दी। इस कत्लेआम के दौरान मुतअद्दिद लोग ज़ख्मी हुए। दरिंदा फ़ौज ने ज़ख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए बाहर ले जाने की भी इजाज़त नहीं दी। इसके अलावा कोलवा और किलकोर से इस ऑपरेशन के दौरान चालीस से ज़्यादा लोगों को फ़ौज ने हिरासत में लेकर लापता कर दिया। इन जबरी गुमशुदा अफराद में से तीन अफराद को दौरान हिरासत कत्ल करके उनकी लाशें कोलवा में फेंक दी। गिचक से मुलहका इलाकों से मुतअद्दिद ख़वातीन और बच्चों को हिरासत में लेकर नामालूम मकाम मुंतकिल कर दिया। दिलमुराद Baloch ने मज़ीद कहा कि Balochistan में पाकिस्तानी फ़ौज की बरबरीत अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। यहाँ बाकायदा इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। अगर अक़वाम मुत्तहिदा समेत इंसानी हकूक़ के इदारों ने Balochistan की सूरत हाल का नोटिस नहीं लिया तो Pakistan बांग्लादेश से कई दर्जा बदतरीन नस्ल कुशी करने से नहीं कतराएगा। Baloch आज़ादी पसंद रहनुमा और Baloch National Movement के साबिक सेक्रेटरी जनरल रहीम Baloch एडवोकेट ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक ट्वीट में कहा है कि मीर सुलेमान दाऊद का मगरबी Balochistan में फ़िरका वाराना गिरोहों की मशरक़ी Balochistan की आज़ादी पसंद क़ुव्वतों के साथ मुवाज़ना गैर हकीकत पसंदाना है। उन्होंने कहा कि बिलाखिर इस तरह की बदगुमानियों को फैलाने के नतीजे में Pakistan की जानिब से Baloch आज़ादी जद्दोजहद को प्रॉक्सी वार के तौर पर पेश करने के झूठे प्रोपेगेंडे को तक़वियत मिलेगी। मस्तूंग के किले कोंगड़ के रिहायशी लापता लेवीज़ एहलकार सईद अहमद शाहवानी के वालिदा और दीगर लवाहिकीन ने सारावान प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि।
सईद अहमद को आठ साल कबल उनके एक कज़न के हमरा क्वेटा से मस्तुंग आते हुए लद्दाख के करीब मुसल्लह अफराद ने ज़बरदस्ती गिरफ़्तार करके लापता कर दिया था, जो आठ साल का तवील अरसा गुजरने के बावजूद बाजियाब नहीं हो सका है। मस्तुंग प्रेस क्लब में सहाफ़ियों को तफसीलात देते हुए लापता सईद अहमद के वालिदा का कहना था कि मेरे दो बेटों को इससे कबल नामालूम अफराद कत्ल कर चुके हैं और सईद अहमद की जबरी गुमशुदगी और भाइयों के बेरहमाना कत्ल की वजह से मेरी एक बेटी भी दिल बर्दाश्ता होकर इंतकाल कर गई है। लापता सईद अहमद की वालिदा का कहना था कि हम गुज़िश्ता आठ सालों से अपने बेटे की राह तक रहे हैं। हुक्काम ने हमें कई बार तसल्ली दी कि आपका बेटा बेकसूर है, जिन्हें कागज़ी कार्रवाई के बाद जल्द रिहा किया जाएगा। और एक मरतबा हमें बेटे की रिहाई की खबर भी दी गई, मगर आज तक हमें झूठी तसल्ली के सिवा कुछ नहीं मिला है। लापता सईद अहमद के वालिदा ने डिप्टी कमिश्नर मस्तुंग, वज़ीर आला Balochistan, फ्रंटियर कोर कमांडर और चीफ जस्टिस से अपील की कि सईद अहमद पर अगर कोई केस है या कोई इल्ज़ाम है तो उन्हें अदालत के सामने पेश करें और अगर बेकसूर है तो उन्हें रिहा किया जाए।
ये थी सारेन Baloch. अब इलाकाई और आलमी ख़बरें पेश खिदमत हैं। पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर के इलाके मुजफ्फराबाद में स्केल अपग्रेडेशन के लिए असातिज़ा के पुरअमन एहतजाज पर पुलिस ने बदतरीन तशद्दुद किया है, जिसके नतीजे में तारिक आबाद के मुदर्रिस शहबाज खोकर शहीद और तैंतालीस असातिज़ा गिरफ़्तार किए गए हैं। दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर पीपल्स National पार्टी की तरफ से उसे बदतरीन रियासती दहशतगर्दी करार देते हुए उसकी शदीद मजम्मत की गई और असातिज़ा के साथ यकजहती का इजहार किया गया और मज़ीद कहा गया कि अब वक्त आ गया है कि असातिज़ा अपने हकूक़ के लिए मुनज़्ज़म हों और कातिल रियासत से अपने हकूक़ छीन लें। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मोहमंद एजेंसी में पाकिस्तानी फ़ौज की एक चेक पोस्ट पर हमले में एक सिपाही हलाक हुआ है। पाकिस्तानी फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आमा आई एस पी आर की तरफ से जारी एक बयान के मुताबिक अफ़गानिस्तान की तरफ से ज़िला मोहमंद में फ़ौज के चेक पोस्ट पर हमला किया गया। हमले के दौरान मुसल्लह अफराद के साथ फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें फ़ौज का एक पच्चीस साल सिपाही हलाक हो गया। Pakistan के सूबे पंजाब के महकमा इंसदाद दहशत गर्दी सी टी डी ने सरगोधा में एक कार्रवाई के दौरान एक कलअदम तंजीम के सात दहशत गर्दों को गिरफ़्तार करने का दावा किया है। सी टी डी के मुताबिक ये दहशत गर्द Pakistan में फ़िरका वाराना वारदातें करना चाहते हैं। सी टी डी का कहना था कि दहशतगर्द सरगोधा में एक तंजीम के लीडर को भी कत्ल करना चाहते थे। छापे के दौरान दहशत गर्दों से फायरिंग का तबादला भी हुआ है और दहशत गर्दों से दस्ती बम, असला और धमाका खेज़ मवाद भी बरामद किया गया है।
सिंध के रेगिस्तानी इलाके थर में ग़िज़ाई कमी के सबब तीन नौमौलूद बच्चे हलाक हुए हैं। Radio Zrumbesh को मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक सिविल अस्पताल मिट्टी में ग़िज़ाइयत की कमी और मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला मज़ीद तीन बच्चे वफ़ात पा गए। महकमा सेहत थरपारकर ने कहा है कि मरने वाले बच्चों की उम्रें तीन माह, दो माह और एक नौमौलूद है। बच्चों का ताल्लुक देही इलाकों से है। महकमा सेहत के मुताबिक रवां साल मरने वाले बच्चों की तादाद छः हो गई है, जबकि थर के अस्पताल में मज़ीद पचास ऐसे बच्चे ज़ेर इलाज हैं। जमीयत उलमा इस्लाम फ़ज़लुर रहमान के सरबराह मौलाना फ़ज़लुर रहमान ने बन्नू में पी डी एम के जलसे से ख़िताब करते हुए कहा है कि हम एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क बनना चाहते हैं, किसी ताकतवर मुल्क की कॉलोनी नहीं रह सकते। और इकतीस जनवरी को कराची में इसराइल नामंजूर मिलियन मार्च करेंगे। हम मैदान में हैं, न किसी का बाप कादियानियों को मुसलमान बना सकेगा और न किसी का बाप इसराइल को तस्लीम करा सकेगा। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की ताकतवर कुव्वत की ललचाई हुई आंखें सूबों के जज़ायर की तरफ बढ़ रहे हैं, गरीब पाकिस्तानियों के हकूक़ के लिए उनके साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि हमारी तहरीक नहीं रुकेगी, इस्लामाबाद जाएंगे और हुक्मरानों का तख्ता उल्टे बगैर वापस नहीं आएंगे। उनका कहना था कि हज़ारा बिरादरी के मज़लूमों के साथ वो शाना बशाना खड़े हैं। ईरानी पासदारान इंकलाब की समंदर पार कार्रवाइयों की ज़िम्मेदार तंजीम अल-कुद्स फोर्स के सरबराह जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल में मुबैना तौर पर मुलव्विस होने के इल्ज़ाम में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सैंतालीस दीगर मुलजिमान के इंटरपोल के ज़रिए वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी अदलिया के तर्जुमान ग़ुलाम हुसैन इस्माइली ने कहा कि ईरान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ बैनुल अक़वामी पुलिस इंटरपोल और, और सैंतालीस दीगर मुलजिमान के ख़िलाफ़ ईरानी पासदारान इंकलाब के सरबराह कासिम सुलेमानी को कत्ल करने के इल्ज़ाम में नोटिस जमा करा दिए हैं। नवंबर 2020 में अमेरिका का सदारती इंतखाबात जीतने वाले जो बाइडन ने अपनी कामयाबी की तौसीक के लिए मुनक़िद होने वाले अमरीकी कांग्रेस के मुश्तरका इजलास पर सदर ट्रंप के हामियों का धावा बोलने के अमल को बगावत करार दिया। जो बाइडन ने सुबकदोश होने वाले सदर डोनाल्ड ट्रंप पर जोर दिया कि वो आगे बढ़ें और तशद्दुद को मुस्तरद कर दें। बुध को कैपिटल हिल पर होने वाले हंगामा आराई के दौरान चार अफराद हलाक हुए हैं, जबकि पुलिस ने तेरह अफराद को हिरासत में लेने के बाद वाशिंगटन डीसी में कर्फ्यू नाफिज कर दिया है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कैपिटल हिल की इमारत को मुजाहिरीन से खाली करवा के महफूज बना लिया गया है और अब वहाँ दो हज़ार सात सौ सिक्योरिटी अहलकार भी तैनात कर दिए गए हैं। हंगामा आराई के बाद कांग्रेस का मुश्तरका इजलास दोबारा मुनक़िद हुआ, जिसमें जो बाइडन की कामयाबी की तौसीक की गई। शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क के जुनूबी इलाके अलकस्वा में मुबैना ईरानी मराकज़ पर ताज़ा इसराइली बमबारी के इत्तलात मिले हैं। मकामी मीडिया के मुताबिक दमिश्क की फ़िज़ा ज़ोरदार धमाकों से गूंज उठी। ये बमबारी ईरानी पासदारान इंकलाब के कमांडरों के दौरा शाम के अड़तालीस घंटों के अंदर की गई है।
ताहम इसके नतीजे में होने वाले जानी और माली नुकसान की तफसीलात सामने नहीं आ सकी हैं। शाम में इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले इदारे सीरियन ऑब्जर्वेटरी के मुताबिक ताज़ा बमबारी में दमिश्क के करीब ईरान और हिजबुल्लाह के वफादार ग्रुपों के मराकज़ को निशाना बनाया गया है, जिनमें मुतअद्दिद अफराद हलाक हुए हैं, ताहम उनकी तादाद की तस्दीक नहीं हो सकी है। जापानी कंपनी होंडा ने अपने सारिफीन को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए नई टेक्नोलॉजी मुतारिफ़ करवा दी है। इस नई टेक्नोलॉजी को कंपनी की जानिब से क्रोमास्क का नाम दिया गया है, जो जापानी लफ्ज़ कार क्रोमा और मास्क का मुरक्कब है। कंपनी के मुताबिक क्रोमास्क डिवाइस को कैबन में एयर फिल्टर पर लगाया जा सकता है। ये डिवाइस पंद्रह मिनट जैसे मुख्तसर वक्त के दौरान गाड़ी में गर्दिश करने वाले निन्यानवे इशारिया आठ फ़ीसद कोरोना के वायरल ज़र्रात को अपनी ख़ास सतह से कम कर सकती है। इसी के साथ ही आज की खबरें ख़त्म हुई। अपने मेज़बान दोस्तेन मुराद Baloch को इजाज़त दीजिए और मज़ीद ख़बरों के लिए Radio Zrumbesh से जुड़े रहिए।